वेल्कम बैक तु जागो लहोई जिनाब अगला हमारा जो सेग्मेंट होगा वो हेल्थ सेग्मेंट होगा और इसपे हम बात करेंगे किड्नी ट्रांस्प्लांट के हवाले से किड्नी के जो मसायल रंच को डिसकास करेंगे उसके लिए मारे सब मौझूद होंगे डॉक्टर बढम होगा जो हमारा बड़ा 1 आधर करें था कि ड्रीकृ डिशकारी 9 काफी सारे मसायल को हम शत्षय pellet में मरे पास पेशिए फोर्ट होते हैं जिसमें ब्लेड प्रेशब में करता है प्रिवेंट करके हम यही तीन वेजू हाते हैं जिसके ज्यादा तर यही है अच्छा गुर्दे जो फेल हो जाते हैं या किड्मी जो फेलियर है इसकी वजह से दीगर बिमारियों का भी खत्रा होता है अब्यूसली उनके साथ साथ देखें यह एक ऐसा सिस्टम है एक ऐसी बिमारी है जिससे पूरा हैल्थ सिस्टम और बर्डन हो जाता है अब ब्लेड पेशर शुगर टाप पे है उसके बाद ब्लेड पेशर और और फॉर परसंट और फ़ाइव परसंट जो किनी फेलियर होता ह किनियों स्टॉन्य। डिजीब से होता है वर्ल्ड वाइल्ड डेटा में इसकी वज़ाई से फिर पेजिन को हम डियालेसस पे पर डाउन कर देता है या डियालेसस से पहले भी कई पेजिंट एक देरेक्ट ट्रास्प्гиया जा सकता है जाधातर लोग डायूडिसीस वह उते ही जिन को डायधा। हुम provide करते हैं किको डिंग्नी ट्रास्प्लांट के लावे हैं कि उसके चूबह तोब से चुछाई यह अनुज है एक होता है acute, acute can be reversed, वो वापस आ सकते हैं, जो chronic patients होते हैं, वो वापस नहीं आते हैं, ultimately हम उनको advice करते हैं, this is basically called as a renal replacement therapy, वो in the form of dialysis भी हो सकते हैं, in the form of transplant भी हो सकते हैं, तो हम उनको advice करते हैं कि ये दोनों में से कोई opt कर लें, अच्छा रग सब किद्नी transplant के हवाले से बहुत अच्छा है, एक हम इनको डिवाइड करते हैं, दो हिसो में, one year survival rate, means एक साल graph या जो किनी हम लगाते हैं, उसका survival कितना होता है और पांच साल के बाद दुबारा देखते हैं, जो data हमारे पास international data है, उसमें more than 95% one year survival है, means उनका success rate 95% है, और ऐसे मरीज जो पांच साल तक भी ग transplant की तरफ जाएं, have a normal life, almost normal life, however, उसके साथ हमें medicines लेनी हैं, कभी हम यह नहीं कहते हैं, कभी हम यह नहीं कहते हैं, कभी हम यह नहीं कहते हैं, जिनका by birth यह जिनका बहुत अली एच में एक kidney failure है, या दूनों kidney failure है, मतलब उनका भी इस तरह से transplant होता है, कभी भी एक kidney failure पे, पे however, जिनके बैदाइशी तोर पे दोनों गुर्दे fail हो जाते हैं, तो they need ultimately transplant, जिक है, अज़र रख सब kidney transplant के हवाले से बहुत जायती तदा भी होंगी definitely है, और इसको kidney failure के rest को कम करने के लिए, basically हम अगर बात करें, तो क्या हमारी lifestyle modification होनी चाहिए, पहरी बात कि जिस वज़ा से fail हो रहे हैं, तो हमें उसको address करना है, अगर किसी को sugar है, तो sugar का अच्छा control होना चाहिए, बहुत अच्छा control करें, blood pressure है, तो उसको control करें, अगर stone disease की वज़ेसे blood fail हो हैं गुर्दे, तो stone disease को prevent करने के लिए measures लेते हैं, ऐसे मरीज जिनको अभी ऐसी कोई बात नहीं है, तो blood pressure control sugar control, उसके साथ plenty of liquids, पानी का इस्तमाल अच्छा होना चाहिए, हम जिस area hot humid air में रहते हैं, यहां पे जो area है हमारा lahore का यह जहां पे पाकिस्तान है, तो यहां पे पानी का इस्तमाल सबसे अच्छा होना चाहिए, especially हम recommend करते हैं, कि 10 से 12 glass रोजाना routine ली पिए जाहें, या हम आ post transplant, अगर किसी का transplant हो चुका है, उसके लिए हम यह कहते हैं, के medicine का follow up बहुत जरूरी है, मुस्तनद doctor के पास जिनके भी follow up में हैं, उनको जरूर regularly visit करते हैं, पहले हम early phase में हर महीने बलाते है patients को, उसके बाद by monthly और उसके बाद quarterly, ऐसे मरीज हमारे पास आते हैं, और उसके उ को या किसी एंसान को इस तरह की problem हो रही है, तो क्या symptoms होते हैं, कि जिनको idea हो सकता है कि kidney failure की तरफ जाए है, गुर्दे की बीमारियों में again depend करता है कि किस वज़ा से failure हो रहा है, अगर पत्री की वज़ा से है, तो उसकी वज़ा से पहले-पहले दर्द होता है, patient को दर्द हो हो सकता है, उसके बाद अगर sugar है, blood pressure है, और अगर failure की तरफ जा रहा है, तो उसमें पिशाप का कम आना, बूक का ना लगना, या मतली या उल्टीया होना, बार बार होना, ये वो अलामात हैं, जिसमें हमें patient को कहते हैं कि आप इसको address कर लें या investigation करवा के, इसको diagnosis करवा लो ठीक हो गया, अच्छा, किद्नी जो हम बात करें स्टोंज की, जो हम बात करें स्टोंज की, जो होते हैं और क्या लेजर के तुरू भी इनका treatment हो जाता है, इस वाइड डिसकुशन पर इस्टों डिजीज, इस्टों के बनने के मुक्तलिफ वजुवा आते हैं, स्टों के बन भी इनलेसे is of the circle's. However, जहां तक आपका सब़ली लेजर के होले से, भी लेजर के साथ करते हैं, लेजर के नंनलेजर के साथ परेंट हैं और लेजर इट्स इसल्फ इरिफरेंट है, अहां आ मफूमे में कैमरे वाला और शाथ बी गह देते हैं, जो ब्ली अच्छा आँ जो र अच्छली डिपेंट सपान इस साइज आफ इस्टोन कितना बड़ा है इस्टोन की लोकेशन क्या है किड्नी में से लेके यूरेटर जो गुर्दे की नाली होती है और मसाना मसाने कहां पे स्टोन पड़ा हुआ है अकर्डिंग तो देट सिट्यूएशन वी डिजाइड प्रोसीजर अफ सेजरी किस किसीम की सेजरी किस किसीम का लेजर हम पेशन को ऑफर कर सकें है त्रिक है अच्यो आपकस्तार में इतनी फसेलिटीज है यह इतना अच्छा ट्रीट्मेंट है जसी बिल्कुल हमारे पास माशाएलाह पास सारी फसेलिटीज है होवर मैं यह जरूर को हूँगा कि गर्मेंट की लेवल पे यह बहुत अच्छा होना चाहिए और होना चाहिए जी बिल्कुल, obviously हमारे पास बहुत ज्यादा बर्डन है रीनल फेलियर की पेशेंट का, क्या वजुआ आते हैं कि ज्यादा रीनल फेलियर की तरफ आरे हैं? हमें अपने आप के बारे में इतनी ओरेंटेशन नहीं है हम हम शुगर ब्लड प्रिशर या जो गुर्दे में स्टोन की वज़ा है जो स्टोन डिजीज है उसको जब नेगलेक्ट करते हैं तो अल्टीमिली वी लेंड विद इस प्रॉब्लम्स ठीक हो गया अचा किस तरह की ड अच्छा इस्तमाल करें नमक का कम इस्तमाल करें बड़ा गोश्ट ऐसे मरीज जिनको यूरिक एसिड का प्रॉब्लम रहता है तो उसमें बड़ा गोश्ट बिल्कुल बंद करवा देते हैं चोटा गोश्ट लिमिटेड कौइंटिटी में कुछ ऐसी चीज़े होती हैं जो जिनको बिलकुल बंद किया जाता है कुछ मक्सूस या कम मिकदार में इस्तमाल की जा सकती है जैसे हमारे पास गुर्दा किड्नी इट सेल जब लोग खाते हैं टका टक के बना के या जिगर या लिवर हम कहते हैं वो खा ले हम उसमें हाई प्रोटीन डाइट होती है तो आपना खाएं जैसे मगज है ब्रेन मसाला बना के खाते हैं तो उसमें भी हम उनको रिस्टेक्ट करते कि वह आपना खाएं और जूसेस प्रोट का इस्तमाल किस तरह से होना चाहिए जूसेस जितने भी नेच्रल जूसेस है जैसे शुगर केन का जूस है इस्पेशली जो प इस्तमाल करने चाहिए थैंक्यू वह में डॉक्सा बहुत शुक्रिया आपने किड्नी ट्रांस्प्लांट और इसके हावाले से बात किया और आज हमने पूरी कोशिश की कि आपको हर सोबे से थोड़ी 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 फूट कहाएं तब ही आप किड्नी फीलियर खुद फेस्बुक पर अपना फीडबैक जरूर दीजेगा हमारा पेज है जागल हॉर के नाम से और इंकेज अभी खशौप ने मिस कर दिया तो शाम पांच बजे रात एक बजे रिपीट भी होगा हमारे यूट्यूब चानल पर भी अवेलेबल होगा आपसे मेला कात होगी कर